नमस्कार दोस्तों, मैं धीरज मेयता, आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल पे, फार्मा प्रोफेशनल कम्मिनिटी, मैं फार्मेसी और केमेस्ट्री के स्टूइंट्स के लिए विडियो बनाता हूँ, इस लॉगडाउन के समय में आपने जिसतर से मुझे स सब्सक्राइबर तक पहुचाया है, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाल आभार, आज मैं आपको एक ऐसे सॉफ्ट्यर से परिचित करवाने जा रहा हूँ, जो आपको इस लॉगडाउन के समय में आपके प्रैक्टिकल्स के लिए बहुत मददगर साभी होँगा, इस लॉगडाउन के समय में कोई भी प्रैक्टिकल्स किसी भी कॉलेज में परफॉर्म नहीं हो रहे हैं, काफी स्टूट्स परेशान हैं और काफी स्टूट्स घर पे बैठे हैं, तो आप अपने प्रैक्टिकल्स को परफॉर्म करने के लिए, मैं आपको एक ऐसे सॉफ्ट से परिचित करवाँगा, जिसका नाम है Chem Collective Virtual Chemistry Software, इस software को आप घर पे बैठे हैं, अपने laptop पर करके परफॉर्म कर सकते हैं, और chemistry के रिलेटेट सारी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, आपके practical परफॉर्म कर सकते हैं, जिससे आपको बेसिक जानकारी आए जाएंगी, आप सब लोग दोस्त, मैं आप सब का स्वागत करता हूँ मेरे YouTube चैनल पर, Pharma Professional Community, और आज मैं आपको एक ऐसे software से परिचित करवाँगा, जिसका नाम है Chem Collective Virtual Chemistry Software, यह software आपको Google पे simply Chem Collective Virtual Chemistry Software ऐसा लिखने पर तुरन डाउनलोड हो सकता है, आप इसे अपनी लिंक से किया जाता है, इसके कौन से कौन से parts है, कौन से कौन से topic है, क्या क्या option है, इससे आपको पता चलेंगा कि हम कौन से practical को virtually किस तरह से perform कर सकते है, इस lockdown के समय में हमारे सामने काफी समस्याय आ गई है practical, नहीं हो पा रहा है बहुत से लोगों के लिए, तो यह software सभी students के लिए ब हमारा practical perform करते है, यह workbench 1 है, हम control plus N की command से इस workbench को ला सकते है, हम यहाँ देख सकते है कि यहाँ पर solution info कौन सा है, कहने का मतलब name, मतलब हम जिस chemical का इस्तमाल करेगा, अगर हम पानी का इस्तमाल करते है, हम sodium hydroxide का इस्तमाल करते है, अगर हम hydrochloric acid का इस्तमाल करते है, तो उसके बाद यहाँ पर हमें हमारा temperature दिखेगा और यह हमारा pH meter है, हमारे particular solvents का, particular हमारे solutions का, क्या-क्या pH है, क्या pH map dand है, क्या वो acid है, क्या वो base है, यह उसकी scale है, यह scale आपको बता देंगी कि आपका chemical कौन से pH पर work कर रहा है, क्या temperature है, सब कुछ इहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ file का option है, यहाँ edit का option है, यहाँ tool का option है, यहाँ view का option है और यहाँ help का option है, इस file के मदद से हम हमारा homework, कहने का मतलब हम हमारे practicals को इस पर upload करवा सकते हैं, दूसरा, हम यहाँ new workbench ला सकते हैं, जिससे हमें, जैसे देखिए, अगर मैं यहां पर क्लिक करता हूँ ctrl plus n पर तो हमें workbench 2 यहां दिखाई देंगा और यहां workbench 1 है हम दोनों workbench पर individually work कर सकते हैं हमें कोई परेशानी नहीं होगी उसके पाद आप देख सकते हैं edit को option है हम अपने workbench को delete यहां tools के option हैं यहां ग्लास वेर दिखेंगे आप देख सकते हैं यहां beakers है 600 ml की भी करें और 1000 ml की भी करें यहां हमारे पास ilniremer flask है जिसे हम हमेशा volumetric flask कहते है conical flask कहते हैं आपकी जीएगा 200 ml का volumetric flask है conical flask है 500 ml का volumetric flask है पास volumetrics भी है 100 ml के 200, 500 और 1000 के, हमारे पास 50 ml की bluret है और हमारे पास foam cup है, कुछ instruments की जायनकरी मैं आपको दूँगा, जैसे हमारे पास busan burner है, हमारे पास weighing boot है और scale है, साथ हमारे पास views, हमारे पास कौन से themes आते हैं, जिसमें metals में presentation, neutral और element, और help, control plus F दबाने से, या फिर सीधा F की दबाने से, हमें कोई भी software के related कोई भी problem चाहिए, तो हमें solve हो सकती है, यहाँ आप screen पर देख सकते हैं, यहाँ पर, iridium chemistry lab strong acid problem, मैं यहाँ पर एक किसी problem को solve करने के लिए, इस software को आपको बताने वाला हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि, इसको इस्तमाल कैसे करते है, तो देखिए हैं, यहाँ पर, यहाँ पर चार option दीख रहे हैं, जैसे मैंने यहाँ पर इसको click किया, यहाँ पर 0.1 normal न न वे चागए, मैं इस चीज को हटा दूँगा, यहाँ से, रिमोट कर दूँगा, अगर जैसे मेरे पास यहाँ पर चार बीकर है, यहाँ पर 2500 ली की बीकर है, इसको यहाँ पर इस तरह से click किझे, देखिंए, फ्रिसे बतादा हो, इस तरह से click कीजे, बीकर पर click कीझे, और 2500 ml की बीकर क्लिक करने से हमें यहाँ पर एक 200 ml की बीकर मिल जाएंगी यहाँ पर टेंपरिचर देखे 25 इगरी सेलसियस पीच वैसे का वैसा है हमारा एक्वियस का option खुल चुका है और solid का option खुल चुका है अगर हमें इससे बड़ी बीकर चाहिए तो मैं 600 ml की बीकर पर क्लिक करोंगा और यहाँ पर 600 ml की खुल जाएंगी अगर मुझे 1000 की चाहिए तो मैं 1000 की खुलूंगा और यहां इस तरह से इसको अरेंज कर दूँगा जिससे हमें पता चल जाएगा कि अगर हमें हमारे प्रैक्टिकल के दर्मयान कोई भी वीकर चाहिए तो हम इन तीनों का इस्तमाल यहाँ पर बैठे-बैठे कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर हमें 200 ml का इर्नेमल फ्लास्क दिखता है इसको मैं यहाँ नीचे ले आता हूँ उसके बाद मुझे बाद 500 ml का इर्नेमल फ्लास्क है मैं यहाँ ले आता हूँ उसके बाद हमारे पास कुछ ग्रैजुएट सिलेंडर है हमें ग्रैजुएटेड और कैलिब्रेटेड का फरक समझ में आना चाहिए जो चीश कैलिब्रेटेड नहीं है मुझे ग्रैजुएटेड कहेंगे यहाँ पर हमारे पास 10 ml का जिसे हम मेजरिंग सिलेंडर कहते हैं लेकिन से कैमिस्टर की बादशा में ग्रैजुएटेड सिलेंडर कहते हैं हमें इसका फरक समझ में आना चाहिए 25 ml का हमारे पास फिर से एक ग्रैजुएट सिलेंडर है साथ ही साथ हमारे पास 50 ml का पी सिलेंडर है हमारे प्रैक्टिकल के दरमियान हम इन सभी मापदंडों का इस्तमाल करेंगे जिससे हमारा प्रैक्टिकल काफी आसानी से और काफी accurate तरीके से हो उसके बाद हमारे पास 5 ml की पीपेट 10 ml की पीपेट यह पीपेट इस तरह से है simple पीपेट आपको फिर से बताता हू 10 ml की पीपेट है हमारे पास यह 10 ml की पीपेट मैंने आरेंज कर दी आप लोगों के लिए इसके बाद हमारे पास 25 ml की pipette भी है यह आप देख सकते हैं और हमारे पास disposable pipette भी है तो इस तरह से हमें हमारे हतियार पूरी तरह से चुन लेने होंगे हमारे practicals के लिए क्योंकि कोई भी chemistry students के सबसे basic हतियार यही होते है और सबसे महत्वा पूरणा volumetric class जिसमें हम हमारा concentrated solutions बनाते है stock solutions बनाते है और जिससे हम हमारे dilutions करते है जो हमें UV spectrophotometer और अलग-अलग HPLC के calibration में और HPLC के instrument के uses के लिए असे के लिए titration के लिए use होते है तो यह volumetric class बहुत ज़रूरी है यहां पर हमारे पास 100 ml का volumetric class भी है इसमें से virtually इसमें से आग निकलेंगी आप सब काफी शॉक हो गए होंगे कि यह virtually सब कुछ कैसे हो रहा है लेकिन यह आज के युग में बहुत संभव है और इसकी आदध हमें होनी चाहिए यह हमारा weighing boot है जिसे हम हमारे weighing scale पर लाएंगे दीखिए यहां पर tear के option पे 106.877 gram इतना दीख जाएंगा मतलब इस beaker का वजन हमें यह दिख रहा है तो हम इसको अगर tear कर ले तो यहां 0 लिखके आ जाएगा इस तरह से यह हमारी basic चीजे हो गई अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन से chemicals इसमें use किये जाते है जिससे हमें पता है चल सके कि हमारा practical किस तरह से perform होना है तो मैं आप चला जाता हूँ workbench first पे थे हम workbench 2 पे चले जाते हैं अब यहां पर workbench 2 पे अब जिस तरह से आप दिख सकते हैं कि हमारी बस distill water है तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप किसी भी beaker में volumetric flask में कभी भी कोई distill water अगर हमें डालना रहा तो हम किस तरह से डालेंगे वो भी virtual तरीके से सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ यहां सबसे द्यादा right side में आपको ऊपर दिख रहा होंगा distill water h2o मैं इसके उपर एक बार क्लिक करता हूँ और इसके सामने जो workbench 3 लिखा हूँ है click to retrieve a solution from the stock room इसके उपर क्लिक करते ही यहां पर हमें distal water का एक बहुत बढ़ा tank दिख जाएंगा जसके left side में देख सकता है solution info में यहां इसका name लिखा हुआ है distal h2o volume 3000 ml इसका aqueous log molarity h plus i n की 1.005 e7 है molarity और इसकी OH की 1.00 e7 है दोनों की एक समान है यहां यह solid रूप में तो नहीं है ले एक तूसरी बिकर जिसमें हमें हमारा पानी डालना है मैं आपको practical करके बताता हूं virtually जिससे आपको पता चल सके इसमें पानी डाला कैसे जाता है जैसे अब मेरा इस cursor मैं इसको पर ले जा रहा हूँ और इसको recipient पर क्लिक करता हूँ यह recipient बन जाएगा और मैं distal water इसको as a source कर और यहां पर आप सबसे नीचे देख सकते है transfer amount ml मैं सुझी अगर इसमें मैं यह 200 ml का बिकर है मैं इसमें अगर 100 ml पानी डालना चाहता हूँ मैं 100 नीचे type करूंगा space देखर ml लिखूंगा और यहां pour का option है right side pour कर दोंगा pour करते हैं आप देख सकते है 200 ml का बिकर में पानी आ देखने रहे तो मुझे क्या करना होगा मैं अपने cursor को simply अपने बिकर पर ले जाता हूँ इसको right click करता हूँ और यहां पर नीचे आप देख सकते है thermal property क्रिक एक option है display the thermal property of the currently selected flask इसको पर जैसे ही click करूंगा यहां आपको option दीखेंगा dice ml beaker 25 degree celsius set the temperature to मतलब मैं इसको अगर search होते हो देख रहा है molarity के h plus i n की molarity के oh minus i n की molarity के उसके वाज़ का temperature भी यहां नीचे change हो रहा है pH की scales भी कुछ healthy healthy दिखाई दे रही है तो इस तरह से हम हमारे practical का temperature भी maintain कर सकते है इस practical की खाजबात यह है तो चलिए दोस्ता अब मैं आपको बताता हूँ अलग-अलग chemicals से आपका परीचे करवा देता हूँ जिससे आप practical के दर्मयान अपने सभी chemicals का इस्तमाल कर सकते हैं और कोई पर practical कर सकते हैं हमारा फर्स्ट पार्ट इस बेस पर विधान पर नियधारित है कि हम आपको आज ब मैं इसको simply right click करूँगा सबसे नीचे में remove का option remove कर दूगा और यहां पर speaker वे भी right click करूँगा हमें हमारे cursor पर अच्छी पकड़ होनी चाहिए और delete your current section जिससे अब हमारा workspace पूरी तरह से खाली हो चुका है जिससरा से हम हमारे असली practicals में हमारे workbench को हमेजा खाली करना चाहिए हमें उसे साफ रखना चाहिए ऐसी instruction हमारे guides हमें देते रहते हैं यहां पर भी हम आपसे साफ सूफ कर सकते हैं तो देखिए यहां पर सबसे right side में हमें पानी का इस्तिमाल कैसे करना है पता चल गया अब इसका राम temperature अभी दिख रहा है आपर हमें 25 degree celsius है तो इसका pH दिख रहा है 14 यह काफी basic है इसके आप molarity देख सकते है h plus ion की molarity काफी change दिख रही है OH minus की दिख रही है और Na जो sodium हो दिख रहा है यहां दोनों graph उपर है यहां पर आप नेम solution दिख सकते है one normal NaOH और volume देख सकते है 100 ml तो इससे हमें पता चलता है कि हमारे screen पर हमारा कौन सा chemical available है अब हम strong base के अंदर दुसरी category की बात करेंगे 0.1 normal molar NaOH इसके उपर जैसी में एक बर click करता हूँ तो हमें 0.1 molar NaOH मिल जाएगा इस speaker को मैं instead ले आता हूँ यहां पर आप दिख सकते 1 molar NaOH और यह 0.1 mol NaOH दोनों में difference है अब जैसे ही मैं इसके उपर click करता हूँ हमें आ दिखेंगा कि हमारा pH की scale जो पहले 14 पे थी वो 14 से 12 पे आ गई हमारे molarity में कोई ज़्यादा परक नहीं है लेकिन हमारे यह जो graph है लाल, हरे और नीले यह उपर आ चुके है और इस बार हमारे पास name solution में 0.1 molar NaOH और volume solid है इसी तरह से मैं 3 mol का NaOH भी ला सकता हूँ 10 mol का NaOH भी ला सकता हूँ अब मैं आपको indicators से परिचित करवा देता हूँ इस methyl orange के आप देख सकते हैं आपर यह काफी scale से आई इधर आ चुका है 6 और 8 के बीच के इस side में आ चुका है 25 degree Celsius और methyl orange के आपको molarity यह दिख सकती है, methyl orange के molarity का यह पार देख सकता है यह graph काफी change हो चुका है इससे हमें पता चलता है कि हमारी molarity chemicals के कैसी है अगर हम methyl red यूज करना चाहते हैं मैं इसके पर एक बार क्लिक करूंगा उपर जाओंगा और हमें methyl red मिल जाएंगा यह indicators हमारे titration के endpoints को determine करने के लिए इस्तमाल होते हैं जब जैसी मैं इसके बार क्लिक करता हूं हमारे सवा मिलका methyl red मिल जाएंगा और यहां हमारा graph काफी change हो चुका है molarity case में हमें molarity का काफी खात ध्यान रखना है जैसे हम हमारी solubility और हर चीज़ पर पहुत ज्यादा ध्यान रख सकते हैं इसका pH यहां पर 6 हो चुका है काफी changes आ चुका है हम यहां से हमारा temperature edges भी कर सकते हैं इसके उपर जाएए क्लिक किजिए और thermo property पे जाएए 25 degree का मैं 35 degree कर दू अगर तकर ठुके करता हूँ तो यहां पर temperature change होता दिखेंगा आपको और यह particular इसी के लिए हो रहा है इन लोगों के लिए नहीं हो रहा है हर chemical के लिए आपको उसके उपर जाना होगा अपने करसर को ले जाना होगा click करना होगा select करना होगा thermal property में जाना होगा और बस आपका conjugate base पर जाएए click कीजिए आपर हम देख सकते है screen पर 1 mol NaN CCH2COO जीसे हमारे chemical है हमारे पास 1 mol Na2CO3 है Na3PO4 है Conjugated basis है हमारे पास सारे यह आप देख सकते है strong acid भी है हमारे पास 10 mol का NaOH HCl है इसको एक बार click करूँ में आपको दिखाता हूँ 10 mol का HCl हमारे पास आ चुका है हमारे पास 3 mol का HCl भी है जाए click कीजिए लिए इस screen पर यह सारे chemicals हमारे practical में बहुत मददकार होगे तो आप कोई प्रैक्टिकल अपनी बुक में से उठाइए टाइटरशन का जो भी आपको पसंदा है और इस वर्चुल स्क्रीन पर आप अपने प्रैक्टिकल परफॉर्म कीजिए और अपनी प्रैक्टिकल अंडरस्टेंडिंग को बहतर कीजिए अपनी स्किल्स कीजिए जिससे आपको पता हो आप इसकी प्रैक्टिक्स किया किजिए जिससे आपको पता चल सके कि यह प्रैक्टिकल इस तरह से परफॉर्म होता है यहाँ पर नीचे वीक एसिड है मैं वीक एसिड पर एक बार क्लिक करता हूं यहाँ पर 1mol HF CH3COOH acetic acid 3mol का CH3COOH acetic acid भी है हमारे पास H3PO4 है H3PO4 1mol का भी है इस सारे केमिकल से हम काफी परेचित है लेकिन अभी हम प्रैक्टिकल को भोलते जा रहा है तो हमारी स्किल्स को हमेशा काबू में रखने के लिए और हमें उसे वैलिडेट करने के लिए ऐसे प्रैक्टिकल करके हम हमारा समय वारबाद न करे और हमा H3 0.5mg ब्रैक्ट में OH2 बेस्टूदी में 1mol NH3 है 1mol C5H5N है 3mol C5H5N है कॉंजुगेट ऐसी से और 1mol NH4Cl है और इन सभी केमिकल्स का इस्तमाल हम हमारी वर्द बेंच के हमारे दूसरे हतियारों के मदद से करके हमारा प्रैक्टिकल परफॉर्म कर सकते है अगर आपको कैम इंटरनेट से कोई प्रैक्टिकल चाहते है तो आप सिंपल कुछ नहीं अपना करसर फाइल मोड पे ले जाईए और लोड होंबर पे क्लिक केजिए कंट्रोल प्लोस हो लगा कि यहां पर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं डिफॉल्ट लैप सेटप सेटप पाई सेटप दिमोंस्ट्रेशन मोलारीटी और देंसिटी स्टॉचोमेटर लिमेटर एजिंट और यह लूकल प्रॉब्लम्स को आप इस्तमाल करके अपनी स्किल्स को बढ़ा सकते हैं तो मैं आपको आशा करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा मेरी आप सबसे बिंति है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो से आप अपने प्रैक्टिकल्स की स्केल्ग को बढ़ाईए मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको इसका एक प्रैक्टिकल करके बता हूँ है बहुत बहुत शुक्री है टेक केर अपना द्यान रखे